हेलो दोस्तों सुवागत है आपका हमारे चैनल पर आज हम आपको बताएंगे आसान वीदी से गाजर का हलवा कैसे बनाया जाता है ना इसमें गाजर को घीसना पड़ेगा और नहीं ज़्यादा जंजट करना पड़ेगा तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेश करना नए भूलें और वीडियो को जो है लाइक करें तो सबसे पहले हमने दूद में यहाँ पर मिला लेना है सूखा दूद दूद हमने लिक्विड लिया है जो यह एक लिटर है और जो हमने सूखा दूद लिया है यह हमारा है डेड़ सो ग्राम तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे दूद हमारा जो है मिक्स होकर तयार है अब चलते हैं गाजर की तरफ यह देखे हमने गाजर को जो है अच्छे से धो लेना है और इसको अच्छे से धो करके हम इसका रूट्स वाला भाग और जो इसका अगला भाग है उसको कट कर देंगे और गाजर को जो है हम अच्छे से छील लेंगे ये देखे हम इस तरह से गाजर को जो है अच्छे से छील लेंगे गाजर हमारी छीलकर तयार है और अब हम इसको जो है कट करेंगे इसको बड़े बड़े टुकुडों में हम कट कर लेंगे यह देखिए इस तरह से हमने इसको जो है कट कर लेना है यह रेसिपी हम कूकर में बनाने जा रहे हैं तो आप वीडियो को पूरा देखें और इस तरह से हम जो है मोटे वाले भाग को गाजर के दो भागों में बाट लेंगे और जो पतले वाला भाग है उसको इसी तरह रहने देंगे और ये जो हमारा पीले वाला भाग है गाजर के अंदर इसको हम निकाल देंगे इसका कोई भी टेस्ट नहीं आता गाजर के हलवे में इसलिए हम इसको अलग निकाल देंगे वैसे तो आप जो है कची कची गाजर लें तो यह हमारी गाजर जो है यहाँ पर कट कर तयार हो चुकी है अब इसको पकाते हैं इसे पकाने के लिए हम कूकर का यूज़ करेंगे और कूकर में हम डाल लेंगे दो बड़े घी के चमच यह हमने देशी घी लिया है और इसको अच्छे से मेल्ट होने देंगे यह देखे घी हमारा अच्छे से मेल्ट हो चुका है अब हम इसमें मिलाएंगे इलाइची पाउडर यह हमने दरदरा सा इसको जो है कूट लिया है इलाइची को और इसमें कुछ हम केसर डालेंगे यह देखे हमने इसमें जो है केसर को डाल लिया है अब हम इसमें जो है गाजर को भी डाल देंगे यह हमने गाजर को भी इसमें डाल दिया है इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि गाजर के ओपर जो है अच्छे से घी लग जाए इसको कर्ची की साहता से हम इस तरह से चलाते हुए इसको गुमाएंगे आप चाहे तो इसमें देखे नमक भी डाल सकते हैं मैं इसमें बिल्कुल हलका सा नमक डाल रहा हूँ क्योंकि गाजर जो है अपना पानी जल्द से जल्द छोड़ दे और यह है अच्छे से कुक हो जाए तो अब हम कुकर को जो है डक्कन लगा देंगे और इसको एक सीटी आने तक हम वेट करेंगे यह देखिए कुकर की एक सीटी आ चुकी है अब हम गैस को जो है बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे यह है ठंडा हो चुका है अब हम कुकर के डक्कन को जो है रिमूव करेंगे ये देखे हमारी गाजर जो है अच्छे से पक चुकी है अब हम इसमें मिला देंगे दूद जो हमने ड्राइ मिल्क के साथ मिक्स किया हुआ था उसको डाल देंगे और इसको अच्छे से चलाते हुए इस तरह से हम इसको हाई फ्लेम पर पकाएंगे इसको आप कर्ची की साहता से स्टर्च करते रहें ये देखे अच्छे से यहाँ पर पकना स्टर्ट हो चुका है हमारा गाजर का हलवा ये देखिए कितना शांदार हमारा गाजर का हलवा बनकर तयार हुआ है बिना मेहनत के इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं की हमने तो चलिए अब इसमें तड़का लगा लेते हैं तड़का हम लगाएंगे इसमें ड्राइ फ्रूट्स का इसके लिए हम एक चमच लेंगे यहाँ पर देशी घी और इसको अच्छे से मेल्ट करेंगे अब हम इसमें ड्राइफ रूट डाल देंगे घी को मेल्ट होने के बाद और इनको अच्छे से हम कूक करेंगे दोस्तो ड्राइफ रूट आपको जलाने नहीं है हलके सा बस कूक करना है जादा नहीं कूक करना है इसको जब इससे खुस्बू आने लग जाए ड्राइफ रूट्स की तब हम तुरंत ही इसको गाजर के हलवे में डाल देंगे और ये हमने इसको इसमें डाल दिया है ड्राइफ रूट्स को इसको अच्छे से मिला देंगे इसको अच्छे से मिलाने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे चीनी यहीं आप अपनी कौन्टिटी के हिसाब से लें कि आप कितना मीठा खाना पसंद करते हैं तो इसको हम चीनी को अच्छे से इसमें मिक्स होने तक दोबारा से हाई फिलेम पर अच्छे से पकाएंगे शानदार यहाँ पर बन कर हमारा हलवा जो है तयार हुआ है तो दोस्तों यह है रेसिपी आपको कैसी लगी वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सबस्क्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करना नहीं भूले मिलते हैं